हेलो एवरीवन, जय हिंद। हम डीएचएस का प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कर रहे थे, उससे पहले हमने ऑलरेडी तीन पार्ट अपलोड कर चुके हैं। इसी कंटिन्यूएशन में आज हम पार्ट फोर स्टार्ट करने जा रहे हैं। ये आप देख रहे होंगे, ये डीएचएस का 2022 सॉरी 2020 का ये पेपर है। उससे पहले हमने तीन पार्ट में नियर अबाउट आपका 60 क्वेश्चंस, अराउंड 70 क्वेश्चंस हमने कंप्लीट कर चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो सीरीज़ नहीं देखे होंगे तो आप हमारा चैनल विजिट करके आप वो वाला देख सकते हैं, ठीक है। डीएचएस में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, तो हमने आपको बताया कि अगर आप कुछ करें या ना करें, लेकिन आपको इस मोमेंट में डीएचएस का प्रीवियस ईयर ज़रूर देख के जाना है, क्योंकि इसका basic content, basic structure almost same ही रहता है। कौन सा सेक्शन से कितने मार्क्स का क्वेश्चन आ रहा है, कौन सा पेपर कैसे करना है, कौन सा सेक्शन आपको रिवीजन में देख के जाना है, वो हम डिटेल्स आपको यहाँ पे बता रहे हैं ये पेपर। तो चलिए जी हम स्टार्ट करते हैं। हमारा लास्ट क्लास में कहाँ तक हो गया था, देखिए हमारा लास्ट क्लास में क्वेश्चन नंबर सेवेंटी तक हो गया था और आज इसी कंटिन्यूएशन में हम सेवेंटी वन से स्टार्ट करने जा रहे हैं। और यह सेक्शन आपका इंग्लिश सेक्शन होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जीएस से आपका क्वेश्चंस आया हुआ था, सिक्सटी क्वेश्चन आया हुआ था, सॉरी सेवेंटी क्वेश्चन जीएस से आया हुआ था, ट्वेंटी क्वेश्चन आया हुआ है ये इस, इस सीरीज़ में आपका इंग्लिश से, और दस क्वेश्चन आया हुआ है आपका मैथ सेक्शन से। So that is your hundred. इसमें रीजनिंग बेस्ड क्वेश्चंस अलग से नहीं था। तो चलिए जी आज हम इंग्लिश को ख़त्म करते हैं। Question number seventy one, the synonym of hate. Hate तो हमें पता है, हेट का सिनोनिम्स क्या है ये आपको निकालना है। तो हेट का सिनोनिम्स होता है अबोर। अबोर का मतलब होता है हेट, किसी को घृणा करना, इसको बोलते हैं अबोर, ठीक है। डिजीज़ तो नहीं होगा, फेवर लेना, किसी का हेल्प लेना, ये तो नहीं होगा, लव तो होगा ही नहीं, ठीक है। आपको सिनोनिम पूछा, अगर आपको एंटोनिम पूछता तो फिर हमारा आंसर हेट का आंसर हो जाता ऑपोजिट लव। चलिए जी फिर नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 72 में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 72 में बोला एंटोनिम ऑफ एडमायर। किसी को आप बहुत एडमायर कर रहे हो, एडमायर करना मतलब आप किसी को अप्रिशिएट कर रहे हो, है ना। अगर किसी को आप अप्रिशिएट करोगे तो उसका उल्टा होगा डिस्पाइज। डिस्पाइज का मतलब होता है डिमोरलाइज, किसी को डिमोरलाइज करना, है ना, किसी को मोरल डाउन कर देना, इसको बोलते हैं despise. There is one saying, keep yourself away from the despise people. जो लोग आपको डिमोरलाइज करते हैं, आपको डिमोटिवेट करते हैं, उससे आप दूर रहिए। ये आपने सेंटेंस सुना ही होगा। चलिए जी फिर नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 73 में हम आगे चलते हैं। Complete the following English proverb, a penny saved is a penny earned. एक पे ये हम बंगाली में भी हिंदी में भी ऐसा यूज़ किया जाता है।
एक पैसा मतलब बचाना, एक पैसा कमाना का बराबर होता है, ठीक है, वही है। फिर ये वो आगे बोल रहा है कि what is the opposite opposite gender of duck. तो ये अपोजिट जेंडर क्या है? Duchess. Opposite gender is your duchess, ठीक है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये वाला कौन सा, ये जेंडर वाला, जेंडर बेस्ड किसका कौन सा जेंडर, अपोजिट जेंडर क्या होता है, ये ज़रूर आप देख के जाइए, इससे क्वेश्चन आपको वहाँ पे पक्का मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट जेंडर अगर आप सर्च करेंगे यूट्यूब में तो कहीं ना कहीं आपको एक अच्छा ट्यूटोरियल मिल जाएगा, आप वहाँ से कवर अप कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 75 में आ जाइए। Complete the following sentence with the correct determinant due to dash personal reasons both of them avoid each other. तो due to some personal reasons, कुछ पर्सनल रीजन के चलते एक दूसरे को अवॉइड कर रहे थे, तो right answer will be your due to some personal reasons both of them avoid each other. Okay ji, next आगे चलिए question number 76। Complete the following sentence using the correct preposition. यहाँ पे कौन सा प्रीपोजिशन यूज होगा हमें बताना है। I will be back by, I will back by होता है, अगर कुछ टाइम देके बोलते हैं तो अगर back, I will back by evening, मैं शाम तक मैं आ जाऊँगा, तो I will back by, by लगेगा अगर कोई यहाँ पे कोई टाइम मेंशन किया रहेगा तो। What is the singular of data, हम बोलते हैं ना कि हमारा डेटा ख़त्म हो गया, तो data is a plural term, तो इसका सिंगुलर टर्म क्या है? Datum. Datum is the singular word and data is the plural, ठीक है जी। नेक्स्ट हम आगे बढ़ेंगे question number 78। What is the superlative of little. Little का सुपरलेटिव क्या है? लिस्ट। ये सुपरलेटिव डिग्री, ये सब आपको देख के जाना है। Question number 79, complete the following idiom. ये इडियम को एक बार देखिए, कूल एक sorry kill two birds with one stone, एक पत्थर से दो शिकार करना बोलते हैं ना, तो killing two birds with one stone. Again very easy. Question number 80, what is the adverb form of adjective loud. Loud ये एक बार ये तो 100% तो नहीं बोल सकता हूँ, लेकिन हाँ जनरली एडवर्ब में एल वाई फॉर्म आपका लगता है, ठीक है, ब्यूटीफुली है ना। तो जनरली देखा गया कि एडवर्ब फॉर्म में जनरली आपका एल वाई फॉर्म में लगता है, तो आप मतलब ये चीज़ ध्यान रख सकते हो आप ऑप्शन चेक करते समय, ठीक है जी। चलिए फिर नेक्स्ट हम आगे बढ़ेंगे question number 81, what is the synonym of crazy. Crazy वो पागल हो गया, क्रेजी का मतलब होता है पा, पागल हो जाना, ठीक है। और इंसेन का मतलब होता है सनकी, वो इंसेन का मतलब होता है सनकी, मतलब वो पागल हो गया। बैड तो नहीं होगा, सेंसिटिव भी नहीं होगा, इलिटरेट कोई रिलेशन ही नहीं है पागल के साथ, है ना। तो इंसेन सनकी हो गया, मतलब पूरा उसका दिमाग ख़राब हो गया। What is the antonym of beautiful. Antonym beautiful का उल्टा क्या होगा? ब्लैक तो नहीं होगा, अगली, है ना, अगली बहुत ब्यूटीफुल है और बहुत अगली है। नेक्स्ट जी आगे बढ़ेंगे।
Next question number 83, the person who slaughters and sells meat is called butcher. वो जो मीट वगैरह जो बेचते हैं ना, इनको बोलते हैं बाचर, ठीक है। नेक्स्ट हम आगे बढ़ेंगे question number 84, what is the opposite gender of stag. Stag हिरन का जो नेवड़ा जो बोलते हैं जिसको, जो छोटा बच्चा जिसको बोलते हैं स्टैग बोलते हैं, इसका अपोजिट जेंडर क्या होता है? हिंड, ठीक है जी। What is the plural of husband. Husband का प्लूरल क्या है? हस्बैंड्स। वैसे तो होना नहीं चाहिए, हस्बैंड का प्लूरल है हस्बैंड्स। नेक्स्ट, अच्छा एक का नहीं होना चाहिए, सब मिला के हो सकता है। 86, the young horse is called. Young horse को क्या बोलते हैं? Young horse is called mare, ठीक है जी। यंग हॉर्स जो मतलब हॉर्स का बच्चे को जो बोलते हैं मेयर। कंप्लीट ये वाला आप देख लिख के जाना, फा-, फाउल का फाउन किसको बोलते हैं, ये चीज़ आप एक बार ज़रूर देख के जाना, क्योंकि ये इसी से अगर एक नहीं तो दूसरा वाला वो पूछ लेगा, है ना। <clears throat> एक्चुअली वो क्या करते हैं, प्रीवियस ईयर से क्वेश्चन उठा लेते हैं ताकि वो उनको नया क्वेश्चन मतलब बनाने के में टाइम ना लगे। जैसे यंग हॉर्स को दे दिया मेयर, तो वो देखेंगे फाउल को किसको बोलते हैं, तो वो फाउल को मतलब फाउल को यहाँ पे क्वेश्चन बना देंगे। तो इसीलिए आप ऑप्शंस को भी एक बार ज़रूर देख लेना, क्या पता ऑप्शन से क्वेश्चन उठा ले। नेक्स्ट चलिए जी हम आगे बढ़ करेंगे question number 87, complete the proverb with the correct options given below. या लियोपार्ड कैनॉट चेंज इस, लियोपार्ड में जो मतलब उनका जो स्पॉट होता है वो कभी वो अपना स्पॉट नहीं हटा सकते। तो there is one saying, a leopard cannot change its spots. Colour नहीं होता है, हैबिट नहीं होता है, स्पॉट्स होता है। Leopard is known for its spots, तो यहाँ पे स्पॉट्स का बात हो रहा है यहाँ पे जी, ठीक है। चलिए फिर नेक्स्ट हम आगे चलेंगे। Question number 88, what is the adverb of dramatic. Dramatically, जैसे, जैसे मैंने आपको बताया था यहाँ पे, लेकिन dramatically single L Y, L Y नहीं आएगा, डबल एल वाई आएगा dramatically. Complete the idiom with, इस सेंस में तो हम ये तो दो ऑप्शन तो रिजेक्ट कर ही सकते हैं, देखिए, है ना। वो हमने एडवर्ब फॉर्म एल वाई फॉर्म में जो बताया था। अब बोलेंगे सर एल वाई फॉर्म आपने जो सटीक बताया था इसमें तो दो है, आप कैसे पता चलेगा हमें। अब देखिए ये ड्रामेटिकली में स्पेलिंग में डबल एल वाई ही आता है, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा, इसमें हम कुछ हेल्प नहीं कर सकते। ड्रामेटिकली में स्पेलिंग में ही डबल एल वाई आता है, तो वो हमें ध्यान रखना पड़ेगा, नहीं तो फिर गलत हो जाएगा। लेकिन हमारा बेसिक्स, सो बेसिक सेंस तो हमारा फिट हो रहा है ना जी। Next question number 89, complete the idiom with the correct options given below. Pulling someone's leg, बोलते हैं ना मेरा लेग खींच रहा है ना, मेरा टंग खींच रहा है, बोलते हैं ना मेरा टंग खींच रहा है, तो इसको बोलते हैं पुलिंग समवन्स लेग, माने तमाशा, डोंग तमाशा हो रहा है, किसी को मजाक, किसी के बारे में मजाक उड़ाना, मजाक करना, in a funny way, to, to have fun.
तो किसी को कुछ मजाक वगैरह करना, इसको बोलते हैं pulling someone's leg. What is the superlative of far? Far का सुपरलेटिव डिग्री क्या होगा? फारदेस्ट, फारदेस्ट होगा सुपरलेटिव डिग्री, ठीक है जी। तो इसी के साथ हमारा इंग्लिश का सीरीज, सीरीज पूरा ख़त्म हो जाता है। फिर अगला वाला वीडियोस में हम आपका पूरा मैथ्स आपको कवर कराने के लिए कोशिश करेंगे। इसी वीडियो हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। जाने जा, जाते जाते अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखिए, ताकि आने वाला जो भी सीरीज़ का DHS का प्रीवियस का नोटिफिकेशन है वो आप तक ज़रूर पहुंच जाए और इसका एक सपोर्ट रहेगा, आपका एक सपोर्ट हमारे लिए। तो I wish you all the very best for your upcoming exam. अच्छे से प्रिपरेशन कीजिए। Good luck everyone and thank you so much.